हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे, जानेंगे इलेक्ट्रिकल अंडरग्राउंड वायरिंग में जो हम लोग कंड्यूट लगाते हैं, जिसे पाइप भी कहा जाता है या जंक्शन बॉक्स लगाते हैं या switch board लगाते हैं, सही तरह से प्रॉपर तरह से कैसे लगाएं, कितना हाइट पे कौन सा switch board होता है या कितना हाइट पे कौन सा लाइट पॉइंट होता है, ए टू जेड कंप्लीट इस वीडियो में दिखलाया गया है, बतलाया गया है। जैसे कि पिछली वाली वीडियो में हमने दिखलाया बतलाया था दीवार के अंदर प्रॉपर तरह से सही तरह से झिरी की कटिंग कैसे करते हैं, कौन सा मशीन सही होता है। अगर उन वीडियो को जो लोग नहीं देखे हैं, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में ये भी बतलाया गया है जब दीवार के अंदर हम लोग पाइप लगाते हैं या switch board लगाते हैं तो किन किन बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए ताकि आपको किसी भी तरह का परेशानी नहीं हो वायरिंग करने के समय यानी Wire डालने के समय। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं दीवार में प्रॉपर तरह से सही तरह से किस तरह से पाइप और switch board लगाते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए।
तो जैसे कि हमारे पास यहाँ पे सामान है, जैसे जंक्शन बॉक्स है, बैंड है, बोर्ड है और यहाँ पे conduit है जिसे पाइप भी कहा जाता है। और conduit ये जैसे एक इंच का है और यहाँ पे पौन इंच का भी है। और इसी हिसाब से हमारे पास यहाँ पे बेंड भी है, जंक्शन बॉक्स है, एक इंच का भी है और पौन इंच का भी है। और यहाँ पे जैसे one way, two way, three way यानी एक मुँह का, दो मुँह का, तीन मुँह का, चार मुँह का, इस तरह से हमारे पास जंक्शन है। जहाँ पे जिसका ज़रूरत होता है वो हम लोग यहाँ पे लगाते हैं। जैसे जहाँ पे टू वे है वो टू वे लगा देंगे, जहाँ पे थ्री वे है थ्री वे लगा देंगे। ऐसे Underground wiring में अगर फोर वे हम हर जगह पे लगा देते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि प्लास्टर के समय सब बंद हो जाता है। ओपन वायरिंग में इस बात को ज़्यादा ध्यान में रखना होता है कि टू वे के जगह पे टू वे, वन वे के जगह पे वन वे लगाया जाता है। एक चीज़ और यहाँ पे हम आपको दिखला दें, जैसे कि ये हमारा बीस एम एम और पच्चीस एम एम का क्लिप है। इसे हम इस्तेमाल करेंगे पाइप को क्लैंप करने के लिए यानी वाल में फिक्स करने के लिए। लेकिन इसके जगह पे जो है हमारे पास एक कील है, जैसे कि हम आपको दिखला दें, कील में Wire को हमने यहाँ पे बांध लिया है। ज़्यादातर हम लोग यही इस्तेमाल करते हैं, क्लिप को कम इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, दीवार के अंदर इसे ठोक देते हैं यानी कील के थ्रू इसे फिक्स कर देते हैं और उसके बाद पाइप हम लोग लगाते हैं तो इसे टाइट कर देते हैं, बांध देते हैं और ये सबसे परफेक्ट और सही तरीका होता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, बहुत सी जगह पे क्लिप मिलता है तो क्लिप को हम लोग लगा देते हैं। यहाँ पे क्लिप भी हमारे पास है तो हम क्लिप को यहाँ पे लगाने वाले हैं। ऐसे आप चाइनीज कील जो होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास Modular बोर्ड है। Modular बोर्ड जो है किस तरह से लगाते हैं, कितना स्विच अटेगा, कितना सॉकेट, इसके ऊपर परफेक्ट मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो उस वीडियो को देख लीजिए। जो आपका पॉइंट होता है, पॉइंट को कैलकुलेट करके हम लोग switch board को लगाते हैं। और जो पाइप है हमारा, जैसे कि अगर पाँच Wire है 1.5 पॉइंट mm का या सात Wire है तो उसके लिए पौन इंच लगाते हैं और एक इंच के पाइप में 2.5 पॉइंट mm का सात Wire है तब लगाते हैं। ये थ्योरिकल है, बाकी अगर मोटा पतला Wire मिक्स है तो उससे हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि हम पाइप लगा रहे हैं, ये हमारा पौन इंच का पाइप है।
जो जंक्शन होता है हमारा, जैसे ये जंक्शन है, ये जंक्शन का जो हाइट होता है ये हमारा तीन मीटर होता है। बहुत से जगह पे ये आपका छः फुट छः इंच पे भी हाइट होता है। अब रूम की हाइट क्या है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब यहाँ पे जो हमारा switch board है, अब जैसे बारह मॉडलर का हम लगा रहे हैं क्योंकि हमारा यहाँ पे पॉइंट ज़्यादा है तो बारह मॉडलर का हम यहाँ पे जीआई बॉक्स लगा देंगे। अब जो ये जीआई बॉक्स है इसकी जो हाइट है वो हमारा हो जाता है तेरह सौ एम एम, लगभग आपका 52 इंच हो जाता है। हम आपको मेजरमेंट भी करके दिखलाएंगे। और यहाँ पे दीवार से बाहर हमारा पाँच एम एम से आठ एम एम निकलना चाहिए, जैसे कि पिछली वाली वीडियो में हमने दिखलाया बतलाया था, जिसमें मैंने ये दिखलाया था कि प्रॉपर तरह से दीवार की कटिंग कैसे करते हैं, झिरी की कटिंग कैसे करते हैं। तो यहाँ पे हमारा पाँच एम एम निकला हुआ है और इस बोर्ड में हमारा जो है एक मार्क दे दिया गया है कि ये प्लास्टर से बाहर निकलना है। बहुत सी कंपनी में नहीं देता है मार्क, लेकिन पाँच से आठ एम एम आपको निकलना है। तो इस तरह से हमने पाइप लगा दिया। इसी तरह से आपको जहाँ पे पाइप लगाना है, कहीं पे बेंड लगता है बेंड लगा लेंगे, जहाँ पे जितना वे का जंक्शन का ज़रूरत है वो लगा देंगे, जहाँ पे बेंड की ज़रूरत है बेंड लगा देंगे। बहुत से बोर्ड में इस तरह से क्या होता है, बैक साइड से हमारा पाइप आता है और बहुत से जगह पे दो हमारा बेंड लगता है तो दो को लगा देंगे। बहुत से जगह पे हमारा वन वे ही जंक्शन लग जाता है, सिर्फ लाइट पॉइंट होता है। बहुत से जगह पे टू वे लग जाता है। और बेंड की बात करें तो Underground wiring में आप तीन बेंड लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी एक पाइप में स्प्रिंग Wire से आप खींच सकते हैं Wire को, यानी Wire को डाल सकते हैं, किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। बहुत सी वीडियो में मैंने दिखलाया हुआ है, बतलाया हुआ है। जो लोग मेरे चैनल की वीडियो को देखते होंगे कंटिन्यू, उनको मालूम होगा। अगर आप नए हैं तो आप मेरे चैनल में जाके उन वीडियो को देख सकते हैं किस तरह से Wire को डालते हैं, वायरिंग की वीडियो। या जो पिछला वीडियो था हमारा जिसमें मैंने ये दिखलाया बतलाया था कि किस तरह से वाल में झिरी हम लोग काटते हैं, सही मशीन कौन सा होता है। अब यहाँ पे जो सेलिंग में जो फ़ैन बॉक्स होता है या कॉन्सील्ड बॉक्स होता है उसे सफाई ज़रूर कर लेंगे, उसे ढूंढ ज़रूर लेंगे प्लास्टर से पहले। और यहाँ पे जैसे स्प्रिंग Wire है या स्टील Wire या जी आई Wire डाल करके एक बार चेक कर लेंगे हर पाइप को कि हमारा जो Wire है वो जा पाएगा या नहीं जा पाएगा। ऐसा तो नहीं है कि ब्लॉक हो गया है, क्योंकि जब ब्लॉक हो जाएगा तो बाद में जब प्लास्टर हो जाएगा तो उस समय दिक्कत होती है, हमें तोड़ना पड़ता है, कटिंग करना पड़ता है। तो ज़रूरी है कि आप प्लास्टर से पहले जब पाइप लगा रहे हैं उसी टाइम पे चेक कर लीजिए। अगर कोई ब्लॉक है तो फिर उस Wire को ले जाने के लिए कोई दूसरा रास्ता बनाइए या तो कटिंग करके बना लीजिए, नहीं तो प्लास्टर हो जाने के बाद बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, लास्ट में कटिंग करना ही पड़ता है, तोड़ना ही पड़ता है। तो उससे बेहतर है कि जिस समय आप पाइप लगा रहे हैं तो प्लास्टर से पहले एक बार चेक कर ले, अगर कोई ब्लॉक पॉइंट है तो उसे क्लियर कर ले, कटिंग कर ले, तोड़ ले, या दूसरे रास्ते से अगर आपका Wire जा सकता है तो दूसरे रास्ता से क्लियर कर लीजिए। अगर कटिंग करके पाइप वगैरह लगाना पड़ रहा है तो वो लगा दीजिए। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे हम फ़ैन बॉक्स के पास ये जो पॉली बैग है इसे हम बंद कर रहे हैं ताकि मसाला हमारा नहीं जाए, Wire डालने समय प्रॉब्लम नहीं हो। या जैसे कि ये नीचे हमारा बोर्ड में बेंड लगा हुआ है तो यहाँ पे ज़रूरी है उसका मुंह बंद करना, जैसे कि हमने प्लास्टिक से यानी पॉली बैग से बंद कर दिया है। और कहीं पे डायरेक्ट जैसे पाइप लगाया और नीचे जाकर बेंड है, देखिए ऊपर और साइड से आता है दिक्कत आपको नहीं होगा, लेकिन जो नीचे जाता है उसमें मसाला एकदम जाता है, बंद हो जाता है और फिर Wire नहीं जा पाता है तो तोड़ना पड़ता है। तो इस तरह के जो पाइप होते हैं नीचे के साइड गए हुए हैं, बेंड लगा हुआ है, तो उसमें ज़रूर आप प्लास्टिक वगैरह लगा दीजिए। ये MCB box है, कहीं पे तीन कंड्यूट आता है, कहीं पे छः कंड्यूट आता है, कहीं पे दस आता है, तो ज़रूरत के हिसाब से होता है, सर्किट ज़्यादा रहता है। जैसे कि आप मान लीजिए एक इंच का कंड्यूट है तो इसके अंदर जो है 2.5 पॉइंट mm का हमारा सात Wire चला जाएगा, 4 mm का पाँच Wire चला जाएगा, 1.5 है तो 12 से 13 चला जाएगा, एक दो Wire ज़्यादा भी चला जाएगा, लेकिन कंड्यूट में अगर थोड़ा स्पेस रहेगा तो Wire हीट नहीं होगा। यहाँ पे दो हमारा MCB box है, एक पावर के लिए है डीबी और एक हमारा नॉर्मल लाइटिंग के लिए है। और नीचे भी हमारा जो है कंड्यूट है, इससे मेन लाइन आएगा, प्लस यहाँ पे यूपीएस Solar सिस्टम हमें डालना है, तो उसके लिए हमने एक यहाँ पे जो लकड़ी होता है उसका बोर्ड हमने लगा दिया है, उसके ऊपर कनेक्टर हमारा लगेगा। अब जैसे एक ये भी हमारा MCB box है और यहाँ पे हमारा जो कंड्यूट है चार आया हुआ है और इसके साइड में एक लकड़ी का बोर्ड है जिसपे हमारा मीटर रहेगा, मेन मीटर और फ्यूज रहेगा। MCB box में हमारा MCB रहता है या MCB चेंज ओवर रहेगा या RCCB रहेगा। इसी तरह से यहाँ पे अगर हम आपको हाइट की बात करें तो जो switch board होता है उसका 1300 mm एज होता है। एज बोले तो नीचे वाला हिस्सा इक्यावन इंच, बावन इंच हो सकता है, बावन इंच से ज़्यादा नहीं। अब चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कौन सा बोर्ड कितना हाइट पे लगाया जाता है।
तो जैसे कि जो switch board होता है वो हमारा 51 52 यानी इक्यावन से बावन इंच हाइट पे होता है, नीचे से लेकर के ऊपर का हाइट हम बता रहे हैं यानी फर्श से। जो हमारा पावर का बोर्ड होता है वो 42 से लेकर के 48 यानी 42 इंच से लेकर के 48 इंच हाइट पे होता है। उसी तरह से Bed switch जो होता है हमारे, जिसमें ट्यूबे लगा हुआ रहता है, बेड के पास रहता है, वो 48 इंच हाइट पे होता है। उसके बाद AC पॉइंट की बात करें तो वो 78 इंच हाइट पे होता है। अगर बात करें लाइट पॉइंट की तो ज़्यादातर 118 इंच यानी लगभग 3 मीटर हाइट पे होता है, लेकिन बहुत से जगह पे आपका 78 यानी 78 इंच से लेकर के ये बीच में आपका 90 इंच भी हो सकता है, 118 इंच तक होता है लाइट पॉइंट जो जंक्शन बॉक्स होता है। अगर बात करें Foot Light की तो वो 6 इंच से लेकर के 8 इंच हाइट होता है, 8 इंच से ज़्यादा हाइट पे Foot Light नहीं लगाना चाहिए। अगर बात करें Wall Light की तो 78 इंच के हाइट पे लगता है, या Wall Fan की बात करें तो 90 इंच के हाइट पे लगता है, या बात करें एक्वा गार्ड आर ओ केंट का जो बोर्ड होता है वो हमारा 46 इंच के हाइट पे लगता है,
या जो Fridge का बोर्ड होता है वो 24 इंच के हाइट पे लगता है। वॉशिंग मशीन का जो बोर्ड होता है उसके लिए 36 इंच पे लगाया जाता है। या बात करें Geyser की हाइट, जो सॉकेट होता है जिसमें हमारा Geyser का टॉप लगता है वो 90 इंच के हाइट पे लगता है। एक चीज़ और हम आपको बतला दें, आप मेरे EWC application में जाएंगे, जो ऐप है वहाँ पे आपको जो इमेज का ऑप्शन शो करता है, जो लोगो है उस पर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पे बहुत तरह के आपको इमेज और फ़ोटो देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि हम स्क्रॉल कर रहे हैं नीचे, जैसे ये ड्राइंग है, उसके बाद यहाँ पे Solar है, यहाँ पे पीसीबी है, यहाँ पे मेन बोर्ड है इलेक्ट्रिकल। यहाँ पे स्क्रॉल करके ज़रूरत के अनुसार जो आपको पसंद है या आपको जो ज़रूरत है आप उस पर क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, ऊपर जो सर्च बार है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे चलिए हम लिख लेते हैं ड्राइंग। आप कुछ और लिख लीजिए अपने ज़रूरत के हिसाब से, आप मेन बोर्ड भी लिख सकते हैं, MCB भी लिख सकते हैं या कोई भी कनेक्शन लिख सकते हैं। इसमें बहुत सी फ़ोटो मैं अभी अपलोड करने वाला भी हूँ। अब जैसे ये जो फ़ोटो है, अब इसमें से सब ड्राइंग आ गया हमारा। कोई एक फ़ोटो पे हम क्लिक करते हैं और उसके बाद डाउनलोड करके हम आपको दिखलाते हैं। जैसे ये वाला जो फ़ोटो है इसको डाउनलोड करना है, जो तीर का निशान था उस पर क्लिक कर दिया, एक ऐड आ गया, इसको बैक कर देते हैं। यहाँ पे देखिए ये डाउनलोड हो गया
और ये हमारे फ़ोन में सेव हो गया। अब इसमें क्लियर तरह से आप देख सकते हैं कौन सा लाइट पॉइंट कितना हाइट पे है या Exhaust fan जो भी है, switch board A to Z complete इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके मन में किसी भी तरह का है डाउट, सवाल, सुझाव, अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो EWC application पे आप बात कर सकते हैं।